जाहें दोस्तों मैं हम विसंदान चारान और सवाइद खरता हूं आपके अतने यूट्यूब चैनल विएम टेक इन्फोक हैं दोस्तों आज का यह जो वीडियो है वह लोगों के लिए है जो बारती इस्टेट बैंक की बीसी है जाने कि बारती इस्टेट बैंक के CSP सेंटर च और दूसरी बात है तानजिक्शन पासवर्ड जो कि हम कभीका बार टांजिक्सवर्ण क्या होता दोस्तों कि कीबोर्ड से लगाते हैं और जो बटन है हो ठीक सँप्रेश नहीं होते हैं तो ऐसे में चाहिए पासवर्ड रगा देते हो और एक दू बार अगर गलत लगा दे उनके पास भी कोई समय नहीं होते रहता है या फिर उबैस्ट होते है दमाई मदिद नहीं कर सकते हैं तो ऐसे मिग्या होता दोस्तो पुरा दीन नमारा सेंटर बंद रह सकता है कभी-कभी दो गंटे-चार गंटे पुरा दिन भी बंद रह चुके मुझे भी यह चीज की कई बार प्रोल्म हो चुके तो दोस्तों इसकी में आपको एक सौट आउट मैंने निकाला है मैं आपको एक रस्ता बताऊंगा याले कि एक तरीका बताने वाला हूं उस तरीके से अगर आप टांजेक्शन पासवर्ड लगा होगे तो आपके टांजेक्शन पासवर्ड कभी भी आपको मिलती रहें तो इसमें मैं पहली नापको यह तो आपको यह बता देता हूं कि हमारे सब लिए बहुत अच्छी और गुण नीच है है कि जो हमारी ID है बार-बार लॉग आउट हो जाती थी तो उसका भी प्रोब्लम सोल हो चुका है दोस्तों आज मैंने इसको ID को कम से कम 20 मिनट तक open करके रखी है और उसको मैंने कोई टांजिक्षिन नहीं किया था उसको आध भी नहीं लगया था और वो ID अभी तक लोग आउट नहीं हुई है तो यह हमारे लिए बहुत ही अच्छी खबर है और अच्छी गुड़ने हो जाएं अब दूस्तों बात करते हैं टांजिक्षिन पासवर्ड की तो दूस्तों यहां पर पहले में आपको एक फटा-पट टांजिक्षिन करके बता देता ह उसके बाद दोस्तों मैं आपको बताऊंगा तरीका देखे इसमें दोस्तों दो चीजों की फाइदा एक तो हमारा समय भी बत जाता है क्योंको टांजिक्षिन पासवर्ड हम जब लगाते उसमें कम से कुन थोड़ा बहुत समय जरूर लग जाता लेकिन मैं जिस तरीके से पासवर्ड लगाऊंगा उसमें बिल्कुल ही टाइम नहीं लगेगा तो यह दोजार रुपी मैं अभी मेरे अकाउंट में डिपोजिर कर लेता हूँ मैं यहँ पर फिंगर लगा दिया और अदिए अधर कितने जल्दी मैंने पासवर्ड यह बूब एक आथो हात लगा दिये यह देखिए दिस्तों बिल्कुल इसका टाइम दिए अब यह तरीका क्या दोस्तों मैं आपको बता देता यहां पर दोस्तों आपको क्या करना है जो भी एक नॉट है अपने इस्टिकी नॉट जो होती है उसको आपन करके रखना या फिर कहीं पर भी आप अपने सिस्टम में उसको टाइप करके रख सकते हैं जो कि मैंने यहां पर टांजेक्शन पास अब रहा है तो इसको क्या करना दोस्तों आपको ऐसे सेलेट करके इसको कॉपी करके रख देना है ठीक है दोस्तों उसके बाद आपको दूस्तों क्या करना है आपको सिफ्ट और इंसर्ट पहले आपको सिफ्ट बटन है जो क्यों को फ्रेश करना सिफ्ट वाले को और उसके बाद इंसर्ट के बटन को लगने की बिल्कुल संभावदा नहीं है क्योंकि दो यह बटन आपको इसमें यूज लेने ज्यादे आपको बटन दबाने नहीं है तो आपके पासवर्ड है जो ब्लोक नहीं होंगे दोस्तों तो मैं यह तरीका है मुझे कहीं से मिला था और यही मैं तरीका आपना रहा हूं उम्मिद करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कर दे शेर करें और आपका कोई सवाल है तो कमेट करके मुझे जरू बताएगा चलिए दोस्तों मिलते हैं को अगले नहीं वीडियो के साथ तब ते के लिए जय ही झाल झाल